नमस्कार दोस्तों, LV Classes में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में physics के एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बताऊंगा। ये टॉपिक बोर्ड परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आइए, नाभिकीय विखंडन यानी कि नाभिकीय विखंडन क्या होता है, तो ध्यान दीजिए, इसमें दिया गया है कि किसी भारी नाभिक का लगभग दो बराबर भागों में टूट जाना नाभिकीय विखंडन कहलाता है। यानी कि जब कोई बड़ा नाभिक जो है लगभग दो बराबर भागों में टूट जाता है तो यह घटना जो है नाभिकीय विखंडन कहलाती है। जैसे उदाहरण में दिया गया है कि जब कोई मंदगामी न्यूट्रॉन किसी विखंडनीय यूरेनियम के नाभिक द्वारा अवशोषित होता है, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए आया है विखंडनीय यूरेनियम। तो यूरेनियम जो होते हैं यानी कि प्राकृतिक यूरेनियम जो होते हैं दो प्रकार के होते हैं। एक होता है आपका बानबे यूरेनियम दो सौ पैंतीस जो कि यहाँ पर दिया गया है। इसके अलावा एक दूसरा होता है बानबे यूरेनियम दो सौ अड़तीस। तो जो दो सौ पैंतीस होता है इसको बोलते हैं विखंडनीय यूरेनियम, यानी कि इसका विखंडन हो सकता है। इसके अलावा दूसरा होता है बानबे यूरेनियम दो सौ अड़तीस जिसका विखंडन नहीं होता है, उसको बोलते हैं अविखंडनीय यूरेनियम। तो यहाँ पे लिखा गया है कि जब कोई मंदगामी न्यूट्रॉन किसी विखंडनीय यूरेनियम के नाभिक द्वारा अवशोषित होता है तो यह नाभिक अस्थायी होने के कारण बेरियम तथा क्रिप्टॉन के नाभिकों में टूट जाता है। यानी कि नाभिक जो है वो अस्थायी होने के कारण बेरियम तथा क्रिप्टॉन के नाभिकों में टूट जाता है। इसमें तीन तीव्रगामी न्यूट्रॉन तथा लगभग 200 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा निर्मुक्त होती है। तो ध्यान दीजिए, जब भी कोई मंदगामी न्यूट्रॉन जो है वो किसी विखंडनीय यूरेनियम से टकराता है या फिर अवशोषित होता है तो नाभिक जो है अस्थायी होने के कारण बेरियम और क्रिप्टॉन के नाभिकों में टूट जाता है और इस घटना में जो है तीन तीव्रगामी न्यूट्रॉन निकलते हैं और इसमें लगभग 200 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा निर्मुक्त होती है। तो इसमें जैसे दिया गया है पर ये बानबे यूरेनियम दो सौ पैंतीस, तो ये एक विखंडनीय यूरेनियम है और ये मंदगामी न्यूट्रॉन यहाँ पर दिया गया है जीरो एन वन। तो जब इस पर अवशोषित होता है तो इसमें बेरियम और क्रिप्टॉन यानी कि जो ये विखंडनीय यूरेनियम था वो बेरियम और क्रिप्टॉन दो नाभिकों में टूट जाता है। यहाँ पर दिया गया है छप्पन बेरियम एक सौ चवालीस और छत्तीस क्रिप्टॉन नवासी, तो इन दो नाभिकों में टूट जाता है और इसमें तीन तीव्रगामी न्यूट्रॉन निकलते हैं, इसीलिए लिखा गया थ्री जीरो एन वन। तो ये तीन तीव्रगामी न्यूट्रॉन निकलते हैं और ऊर्जा निर्मुक्त होती है। तो ये नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया हो जाएगी। तो अब ध्यान दीजिए, इसके बाद इसके बाद है श्रृंखला अभिक्रिया। तो श्रृंखला अभिक्रिया जो है नाभिकीय विखंडन क्रिया पर आधारित है। ध्यान दीजिए, इसमें श्रृंखला अभिक्रिया जो होती है वो दो प्रकार की होती है, एक अनियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया, इसके अलावा दूसरी होती है नियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया। तो पहले ध्यान दीजिए आप, अनियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया क्या होती है।
तो इसमें दिया गया कि जब विखंडनीय यूरेनियम का एक नाभिक टूटता है तो तीन तीव्रगामी न्यूट्रॉन निकलते हैं। यह भी आपको नाभिकीय विखंडन क्रिया में बताया गया था कि इसमें तीन तीव्रगामी न्यूट्रॉन निकलते हैं। तो वही इसमें बताया जा रहा है कि जब विखंडनीय यूरेनियम का एक नाभिक टूटता है तो तीन तीव्रगामी न्यूट्रॉन निकलते हैं। ये तीनों न्यूट्रॉन जो है अन्य तीन नाभिकों का विखंडन करते हैं, जिससे नौ न्यूट्रॉन उत्पन्न होते हैं। इस प्रकार यह श्रृंखला अभिक्रिया अनियंत्रित हो जाती है। तो ध्यान दीजिए, पहले जब विखंडनीय यूरेनियम का नाभिक टूटता है तो तीन तीव्रगामी न्यूट्रॉन निकलते हैं। फिर ये तीनों न्यूट्रॉन जो है वो अन्य तीन नाभिकों का विखंडन करते हैं, जिससे नौ न्यूट्रॉन निकलेंगे। फिर इसी प्रकार जब नौ न्यूट्रॉन अन्य नाभिकों से क्रिया करेंगे तो उससे और अधिक न्यूट्रॉन निकलेंगे। तो इस प्रकार यह श्रृंखला अभिक्रिया जो है वो अनियंत्रित हो जाती है और अत्यंत अल्प समय में संपूर्ण पदार्थ में विस्फोट हो जाता है। तो इसलिए इसको बोलते हैं अनियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया। तो इसमें दिया गया है कि अनियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया का प्रयोग परमाणु बम बनाने में किया जाता है, यानी कि इस श्रृंखला का प्रयोग जो है वो परमाणु बम बनाने में किया जाता है। तो इसमें याद रखना है आपको कि जब भी विखंडनीय यूरेनियम का एक नाभिक टूटता है तो इसमें तीन तीव्रगामी न्यूट्रॉन निकलते हैं और फिर वो तीनों न्यूट्रॉन जो है अन्य तीन नाभिकों से विखंडन करते हैं, जिससे नौ न्यूट्रॉन उत्पन्न होते हैं। इसी प्रकार फिर जो नौ न्यूट्रॉन होंगे वो अन्य नाभिकों का विखंडन करेंगे तो फिर सत्ताईस न्यूट्रॉन उत्पन्न होंगे। इस प्रकार यह श्रृंखला अभिक्रिया जो है अनियंत्रित हो जाती है और इसमें अत्यंत अल्प समय में जो है पूरे पदार्थ में विस्फोट हो जाता है। इसीलिए इसको बोलते हैं अनियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया और इसका प्रयोग जो है वो परमाणु बम बनाने में किया जाता है। इसके बाद दूसरा है नियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया। तो इसमें ध्यान दीजिए, इसमें दिया गया है कि यूरेनियम नाभिक के प्रत्येक विखंडन में तीन न्यूट्रॉन उत्पन्न होते हैं, जैसा कि आपको बताया गया था अभी विखंडन क्रिया में, तो इसमें भी तीन न्यूट्रॉन उत्पन्न होते हैं। प्रत्येक विखंडन में दो न्यूट्रॉनों को अवशोषित करा लिया जाए तो एक ही नाभिक से विखंडन होता है, इसे नियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया कहते हैं। तो अभी ध्यान दीजिए, आपको अनियंत्रित में बताया गया था कि यूरेनियम नाभिक जब प्रत्येक विखंडन में जो है तीन न्यूट्रॉन निकलते और वो तीनों न्यूट्रॉन जो थे अन्य नाभिकों से विखंडन करते थे, जिससे नौ न्यूट्रॉन उत्पन्न हो जाते थे। लेकिन इसमें आपको क्या करना है कि यूरेनियम नाभिक के प्रत्येक विखंडन में जो तीन न्यूट्रॉन उत्पन्न होते हैं उनमें से प्रत्येक विखंडन में आपको दो न्यूट्रॉन जो है वो अवशोषित करा लेना है। तो जब दो न्यूट्रॉन अवशोषित करा लिए जाएंगे तो एक ही न्यूट्रॉन से जो है विखंडन होगा, और जब एक ही न्यूट्रॉन से विखंडन होगा तो इसे बोलेंगे फिर नियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया। तो नियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया का उपयोग नाभिकीय रिएक्टर अर्थात परमाणु भट्टी बनाने में किया जाता है। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा।